अस्सलाम वालेकुम। आज लाई हूँ मैं आप लोगों के लिए चमनगंज की बहुत ही मज़ेदार चटपटी सी biryani की रेसिपी जो बहुत ही जल्दी बन जाती है। अगर आप भी एक ही biryani खा खा के बोर हो गए हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक किलो बासमती चावल लिया है, तीन से चार पानी से इसे धो के रख दिया है पानी में भीगने के लिए। इसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है एक किलो मटन। आप चाहें तो बीफ का इस्तेमाल करें, चाहे तो मटन का इस्तेमाल करें। इसे अच्छी तरह से धो के एक छन्नी में रख देना है। इसके बाद यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने पेस्ट बना के ले लिया है और यहाँ पे चाय के चम्मच के बराबर चार से पाँच चम्मच केवड़ा वाटर ले लेना है। इस केवड़े वाटर में हमें कुछ खड़े मसाले डाल के भिगा देना है। तो यहाँ पे मैंने लौंग ले ली है, दस से ग्यारह डेढ़ इंच दालचीनी का टुकड़ा है, पंद्रह से बीस काली मिर्च के दाने हैं, दो बड़ी इलायची है, एक स्टार फूल है, सात से आठ हरी इलायची है। इन सब मसालों को हमें केवड़े वाटर में डाल के दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देना है ताकि ये अच्छी तरह से इसमें फूल जाए। अब यहाँ पे मैंने पाँच मीडियम साइज़ की प्याज का ब्रिस्ता तैयार कर लिया है। आधी प्याज हमें मसाले में डालना है और आधी हम जब biryani की लेयरिंग करेंगे तब डालना है। तो यहाँ पे अब एक कुकर ले लेना है। कुकर में डालना है तीन कप भर के तेल, क्योंकि तेल का इस्तेमाल इस biryani में थोड़ा सा ज़्यादा होता है। अब जो केवड़े वाटर में हमने खड़े मसाले भिगा के रखे थे इसे डाल देना है। तेल जब गर्म हो जाए कुछ सेकेंड्स के लिए फ्राई कर लेना है इन मसालों को ध्यान से, इसमें छींट भी आती है। तो कुछ सेकेंड्स के लिए मैंने इसे फ्राई कर लिया है तेल में। अब इसमें गोश्त डाल देना है। गोश्त को डाल के हमें अच्छी तरह से पाँच से छः मिनट तक चला लेना है गैस का फ्लेम फास्ट करके, ताकि गोश्त का कलर भी चेंज हो जाए और इसकी स्मेल भी निकल जाए। तो पाँच से छः मिनट हो गया है। देखिए गोश्त में से पानी भी निकलने लगा है। अच्छी तरह से इसे भून लेना है तेल में गोश्त को। तो थोड़ी थोड़ी देर पे इसे भूनते रहना है, यानी चलाते रहना है गोश्त को तेल में अच्छी तरह से। अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है। तो चार चम्मच भर के मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। अगर आप आधा किलो biryani बना रहे हैं तो दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालें। अगर आप एक किलो बना रहे हैं तो चार चम्मच। यहाँ पे जो प्याज हमने पीस के रखी थी इसे डाल देना है और अच्छी तरह से हमें इसे चला लेना है, यानी फ्राई कर लेना है ताकि अदरक लहसुन की कच्ची स्मेल निकल जाए।
इसके बाद यहाँ पे मैंने दही ली है, तो यहाँ पे पाँच चम्मच भर के मैंने दही इसमें डाल दिया है। इसके बाद इसमें प्याज डाल देना है जो हमने फ्राई करके रखी थी। तो आधी प्याज डालना है, आधी हमें बचा के रख लेना है। लेयरिंग करने के टाइम पे हमें इसे डालना है फिर। तो आधी प्याज मैंने डाल दी है, आधी बचा के रख ली है। अब इसमें चार से पाँच हरी मिर्ची डाल देना है और यहाँ पे पीली मिर्च पाउडर डाला है मैंने। तो इस biryani में पीली मिर्च पाउडर ही पड़ता है। तो यहाँ पे तीन चम्मच भर के मैंने पीली मिर्च पाउडर डाला है। अब यहाँ पे मैंने तीन चम्मच भर के biryani मसाला डाला है। आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं। नमक स्वाद अनुसार डाल देना है। तो यहाँ पे मसाले के हिसाब से मैंने नमक डाला है। अच्छी तरह से मिला लेना है। तो अच्छी तरह से मिला लिया है दही में से, गोश्त में से और यहाँ प्याज में से पानी निकलने लगा है। तो पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। इसमें थोड़ा सा जर्दे का रंग डाल देना है ताकि गोश्त में अच्छा सा कलर आ जाए। अच्छी तरह से फिर से मिला लेना है इन सभी चीज़ों को। उसके बाद कुकर का ढक्कन लगाना है और दो सीटी गैस का फ्लेम फास्ट करके ले लेना है। जब दो सीटी आ जाए तो गैस का फ्लेम हमें स्लो करना है। स्लो फ्लेम पे हमें तीन सीटी ले लेना है, यानी हमें गोश्त को पका लेना है अच्छी तरह से। तो जब तक मसाला हो रहा है यहाँ पे biryani का चावल तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक बर्तन में पानी ले लिया है, एक चम्मच शाह जीरा है, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा है, एक बड़ी इलायची है, पाँच से छः लौंग है, चार हरी इलायची है, पंद्रह से बीस, पाँच से छः हरी मिर्च है। इसे डाल देना है। इसके बाद नमक डाल देना है। चावल के हिसाब से नमक डालना है, यानी स्वाद अनुसार नमक डालना है। मिक्स कर देना है, ढक देना है ताकि पानी जल्दी से गर्म हो जाए। पानी जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए यानी उबाल आना शुरू हो जाए तो इसमें चावल डाल देना है। हमें 80 परसेंट तक चावल को अच्छी तरह से पका लेना है, यानी एक किनकी बाकी रहे तब तक पकाना है। इसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाल देना है। जब चावल 80 परसेंट कुक हो जाए तो पानी को फेंक देना है और चावल को निकाल के अलग रख लेना है। तो यहाँ पे मसाले भी तैयार हो गए हैं। जो एक्स्ट्रा तेल है इसमें से दो चम्मच तेल हमें निकाल लेना है कटोरी में। जब लेयरिंग करेंगे तो फिर डालना है इस तेल को। तो यहाँ तेल मैंने साइड में रख दिया है। अब चावल डाला है पहले मैंने यहाँ पे, इसके बाद इसमें मसाला डाल देना है गोश्त का। मसाला डालने के बाद फिर से चावल डाल देना है। चावल की यानी एक मोटी परत डाल देना है, थोड़ा सा जर्दे का रंग डाल देना है, तली हुई प्याज डाल देना है इसमें। और यहाँ पे जो हमने तेल निकाल के रखा था इस तेल को एक से डेढ़ चम्मच तक डाल देना है। फिर से मसाला इसमें डाल देना है गोश्त का।
अच्छी तरह से फैला देना है। इसके बाद इसमें चावल की एक मोटी सी परत फिर से डाल देनी है। फिर से थोड़ा सा जर्दे का रंग ऊपर से डाल देना है, तली हुई प्याज डाल देना है और थोड़ा सा तेल ऊपर से डाल देना है। इसके बाद इसे ढक देना है। ढक के गैस का फ्लेम स्लो करके हमें 15 से 20 मिनट स्लो फ्लेम पे इसे पका लेना है, यानी दम पे रख देना है इसे। तो 15 से 20 मिनट हो गए हैं, ढक्कन को हटा लिया है मैंने। तो बहुत ही मज़ेदार चटपटी सी biryani बनके तैयार हो गई है। तो ये चटपटी मज़ेदार biryani आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिए। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, बिल्कुल फ्री है। बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरी अगली रेसिपी मिले आपको सबसे पहले। रखिएगा अपना ख्याल, मिलते हैं अगली रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।